हाई फ्रेंड्स यह रॉली स्प्रे 30 नंबर का पंप है दो एच्पी की मोटर है दो एच्पी की मोटर है यह सेक्षन की पुली है दो वी बेल्ट लगा हुआ है और यह आप कोई भी एग्रिकल्चर स्प्रे परपस या वाशिंग परपस के लिए यूज कर सकते हो दो कोग है मतलब दो आउटपुट है वन और टू यह प्रेशर एडजेस्टिंग एसेंबली हो गया इसका पूरा इससे प्रेशर एडजेस्ट होता है यह उपर खीचते है तो ओवर्फ्लो चालू होता है और नीचे करने से आपका स्प्रेइंग चालू हो जाएगा मतलब यह डिलीवरी में से बार निकलेगा यह आपका ओवर्फ्लो पाइप है यह आपका सक्षन का पाइप है और यहां पर डिलीवरी लगाया हुआ है मैं अभी एक ही कॉक का आपको इसका वह दे रहा हूं डेमो अब मैं इसको चालू करता हूं अब है अब यह ऊप्लो में से देखे अभी एपर है चैसव यह वर्फ्लो के पाइप में से फानी निकल दा अब जैसे ही मैं इसको नीचे करूंगा और इसे पानी कम हो जाएगा और अब ही मेरे है प्रेशर में में से चालू हो गया यह देखिए है अभी यह स्पेशल गन है यह गन आप बहुत ही डिफ्रेंट प्रेशर में चला सकते हो यह आगे का यूनिट है इसको आप आगे पीछे भी कर सकते हो इसको खोल दिया तो इसको आप पीछे कर सकते हो और जेट में ले सकते हो और समझो आपको फॉग में लेना है तो पूरा फ यह आपका फॉग नंशना द गचलना है और अभी फॉग करणा हम और यह उपर निचा करना और अइसल गदीहां अब हम इसका कितना लेंज हो रहा है कोर यह मैं आपको दिखाँ हुआ यहां तक जो इस पर इस नेक्स्ट वीडियो में मेजर टीप से कितना गिलनगी सब्सक्राइब निकलता है लेकिन आगे जा के यह वही होता है यह ऑर है कि अगर तीम्प में थोड़ा प्रैर इंक्रीस गांति sa asında रिखल्र के जीम दों बस्टाइ। यह इलेक्ट्रिक ऑपरेटेड है यह सेम प्रुड़क्ट आप इसको उसमें भी कर सकते हैं एंजिन ऑपरेटेड यह देखिया अब यह प्रेशर कितना लिया है हम लोग नहीं देख लिए और प्रेशर बड़ाना है तो आपको प्रेशर रेग्ट्रेडर से करके प्रेशर बढ़ा तो देखिए यह आशक प्रेशर बड़ा रहो है कि देख बढ़ गया और अबयुक्त कम कररहा है कि स्मुक्το अगर आपको यह प्रोटेक्ट पसंद आया है तो हमें कॉंटेक्ट कीजिए ओके